बिल नदी के किनारे किनारे जा रहा है। उसका सपना है कि एक दिन वह खुद की बोट खरी देगा और पूरी दुनिया घुमेगा। तबी उसने एक बोट देखी जो लोगों से खचा-खच भरी थी। पर जैसे ही उसने दुबारा देखा, इस बोट पर एक सिंगल आदमी नहीं। बदाए क्यों, एक छोड़ा सा हिंडू, बोट ने कोई डुपकी नहीं लगाई। क्योंकि बोट पर सभी मैरिड लोग सवार है, कोई भी सिंगल नहीं है। कैप्टन सैम ने बिल को अपनी पार्टी जॉइन करने का इंविटेशन दिया। बिल बहुत ही खुश हुआ और तुरंट डेक पर पहुँच गया। कैप्टन ने डेक पर तीन महिलाओं के और इशारा किया, और बिल से कहा, मेरी वाइफ जॉरजीना से मिलो। चलिए, बताएए, इन में से उसकी रियल वाइफ कौन है। इसने एक कपड़े तो बिलकुल कैप्टन जैसे ही पहने हैं, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि ये इसकी वाइफ ही हो। इस दूसरी वाली महिला की अंगुठी तो बिलकुल सेम की तरह है, तो क्या पता ये ही उसकी वाइफ हो। लेकिन रुकिए, तीसरी महिला के हाथ पर बने हार्ट शेप टाटो में सेम का नाम लिखा है, हो गया ना कन्फ्यूजन। अगर आप ध्यान से देखें, सेम की बहाँ पर भी वैसा ही हार्ट शेप टाटो बना है, आँ, मतलब यही उसकी वाइफ है। जॉर्जीना महमानों के पास गई, और बिल से एक मुश्किल सवाल पूछा, बताओ, हम नाश्ते में कौन सी दो चीज़ें, कभी नहीं खा सकते। आपको कुछ समझ आया। अरे, लंच और डिनर। अब वे, बिल को डैनिंग रूमें लेकर गए, वहाँ दो टेबल लगी थी, और एक जैसे दो बरिस्ता थे, लेकिन फिर भी इनमें तीन अंतर हैं, बताइए क्या। देखे, ये रहे, वो तीन फर्क। बिल ने जॉर्जीना से उसकी फैमिली के बारे में पूछा, तो जॉर्जीना ने ये जवाब दिया, मेरे जितने भाई हैं, उतनी ही बहने हैं, और हर भाई के बहनों की तुल्ला में आदे भाई हैं। बताइए, परिवार में कितने भाई बहन हैं, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं। उसकी चार बहने और तीन भाई हैं। उनमें से एक बरिस्ता ने बिल, जॉर्जीना और सैम के लिए डिलिशस कॉफी बनाई। जॉर्जीना ने अपना मग टेबल पर छोड़ दिया और हाथ धोने चली गई। जब वह वापस आई तो उसका मग गायब था। जॉर्जीना की कॉफी किसने चुराई। इस लड़के ने, देखो उसके मग पर लिप्स्टिक के निशान हैं। डिनर की बाद बिल बातरूम जा रहा था, कि तभी हॉलवे में उसे फिश टैंक बॉल दिखाए दी। फिर अचानक दर्वाजा तेजी से बंद हो गया, जो अब कोट से ही खुलना था। बताईए, बिल दर्वाजा कैसे खोल सकता है। दर्वाजे पर एक हिंट लिखा था, जुस पर लिखा था एक यलो फिश। उसे सारी पीली मचलियों की गिंती करके यहां टाइप करना चाहिए। एकदम सही गैस, सही कोड तेरा है। बिल ने जैसे ही बातरूम का दर्वाजा खोला, खोद को चार दर्वाजों वाले एक अजीब से हॉल में पाया। वहां एक टीवी और एक छोटी से खिड़की थी। खिड़की दर्वाजे के पास की दिवार पर थी, यहां से निकला नहीं जा सकता था। अचानक टीवी आन हो गया और उसे मेसेज दिया गया कि उसके पास जिन्दा बज़कर निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता है। इसके लिए उसे सही दर्वाजा चुनना होगा। यहां तीन दर्वाजे नकली थे और सिर्फ एक ही दर्वाजे से उसे आजादी मिल सकती थी। बिल को कैसे पता चले कि कौन सा दर्वाजा असली है। अगर वहाँ खिड़की खोल दे तो इसे हवा का जोंका अंदर आएगा। जिससे असली दर्वाजा खुल जाएगा। बिल वापस डानिंग रूम में गया। वेटर ने डिलिशिस सुशी वाले दो ट्रे सर्व की। क्या दोनों के बीच फर्ट बढ़ा सकते हैं। ये रहे वे दोनों अंतर। डिनर की बाद बिलको अचानत बेचैनी होने लगी और वहाँ बेहोश होकर गिर गया। उसे होश एक पुरानी हवेली में आया। लाउड स्पीकर से सैम की आवाज आई। आगर तुम मेरी सभी पहलियां हल कर देते हो तो यहां से एक बिलियन डॉलर यानि की करीब 75 अरव रुपे लेकर बाहर निकलोगे। और अगर नहीं तो हमेशा के लिए यही कैद हो जाओगे। सबसे पहले दरवाजा खोलो। बिल ने दरवाजा देखा, ये पास कोड से ही खुल सकता था। बिल ने बिना समय गवाए कोड ट्राक कर लिया। क्या बदा सकते हैं कि कोड क्या होगा? कोड है 4784, दिवार पर देखो, यहां हिंट लिखा है, यहां चार फूल हैं, और हर फूल में पंखुडियों के नंबर अलग-अलग हैं। बिल ने खुद को एक लंबे और डार्क हॉलवे में पाया। आवाज ने कहा, अगली पहिली यहीं है, ध्यान से सुनो। इसे देखा और महसूस नहीं किया जा सकता। सुना नहीं जा सकता, और सूंगा भी नहीं जा सकता। यह सितारों के पीछे भी है और पहाड़ियों के नीचे भी। यहाँ खाली छेदों को भड़ता है, यहाँ पहले आता है, या फिर पीछे रह जाता है। यह जीवन और हंसी घायब कर देता है। बताओ क्या? सही जवाब है अंधेरा। जैसे ही बिल ने पहेली का जवाब दिया, किसी ने हॉलवे की लाइट आउन कर दी। अब उसे चार दर्वाजे दिखाए दिये। पहले दर्वाजे के पीछे बहुत ठंड थी, और अगर वह उस रास्ते से जाता है, तो कुछी सेकंड में बर्फ बनकर जम जाएगा। दूसरे दर्वाजे के पीछे एक खतरनाक वेंपायर था, और तीसरे दर्वाजे के पीछे का कमरा जहरीली गैस से भरा था। जाहिर है, यहाँ वहाँ सांस नहीं ले पादा, चौथे दर्वाजे के पीछे एक पानी की टंकी है, जिसमें भूखी शार्क उसका इंतजार कर रही है, बताइए उसे क्या करना चाहिए। उसे सुबह होने का इंतजार करना चाहिए, क्योंकि वेंपायर को सूरज की रौश्णी से नफरत होती है, इसलिए यही सुरक्षित समय रहेगा। अगले कमरे में बिल को दीवार पर पैटर्न बना दिखाए दिया। पानी भरना शुरू हो जाता है, बिल डर जाता है, क्योंकि उसे तैरना नहीं आता, उसने चारोंड देखा तो पूल में नीचे एक 6 फीट लंबी रस्सी दिखाए दी, वहीं एक 4 फीट का लकड़ी का बैरल और 3 फीट उची मेटल की सेफ भी पड़ी थी, बिल की हाइट 6 10 फीट है, बताइए वह पूल से बाहर कैसे निकल सकता है, जैसे ही पानी बढ़ना शुरू हो जाए, उसे बैरल को पकड़ लेना चाहिए, ये उसे डूबने से बचाएगा और उपर लेकर जाता रहेगा, बिल सही सलामत पूल से बाहर आ गया, और अगले कमरे में गया, वहाँ उसे ये पैटर्न मिला, इन एमोजी के बीच एक बटन भी छिपा है, क्या आप बदा सकते हैं, कहाँ? ये यहाँ पर है, अब बिल एक खुब सूरत बगीचे में पहुँच गया, उसे यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता पता करना था, क्या आपको दिख रहा है, य सिर्फ पांचवे रास्ते में कोई रुकावट नहीं है, अगले दर्वाजे में पांच नंबर के कॉम्बिनेशन वाला त्याला था, बिल ने कोई क्लू ढूरने की कोशिश की, उसे एक कागस का टुकडा मिला, जिस पर पांच डिजिट्स लिखे थे, 8-1-1-6-9, पर ये कोट गलत था, उसे घबराट होने लगी, लेकिन फिर उसे एहसास हुआ कि कोट क्यों काम नहीं कर रहा था, बताईए क्यों? बिल ने कागस को उल्टा पकड रखा था, सही कोट 6918 है, अगले कमरे में बिल चार महिलाओं से मिला, उसे किसी को गाइड चुनना था, लेकिन सिर्फ एक ही महिला की कंपनी सुरक्षित थी, क्या आप बता सकते हैं कौन से महिला? पहली महिला की तो परचाई ही नहीं है, इसका मतलब है कि वह एक वेंपायर है, तीसरी महिला की गर्दन पर वेंपायर के दांतों के निशान दिख रहे हैं, यानि वह जल्दी खुद भी वेंपायर बन जाएगी, चौती महिला की बालों में साम चिपा है, इसलिए दूसरी महिला की कंपनी लेना ही ठीक है बिल को वह महिला एक डाइनिंग रूम में लेकर गई उसे टेवल पर चार दवाईयां देखी बिल ने उनमें से एक चुन ली शुक्र है उसने सही दवाई चुनी और अब वह पहली आगे कंटिन्यू कर सकता था इनमें से पहली दवाई लेने से वह घायब हो जाता दूसरी से उसकी ताकत बहुत बढ़ जाती और तेस्री दवाई से उसका साइज चुहे के बराबर हो जाता वहीं चौत्वी दवाई से उसकी हाइट किसी बिल्डिंग के बराबर बढ़ सकती थी लेकिन इन में से हर एक दवाही का असर सिर्फ तीन मिनिट तक ही रहता है बताइए वह कौन सी बुतल चुने ताकि बच सके तीसरी, कमरे के कोने में एक छोटा सा दर्वाजा है बिल ने खुद को छोटा कर लिया और इस तरह है वह एक छोटे से दर्वाजे से बाहर निकलने में कामयाब रहा बाद में उसकी हाइट फिर से नॉर्मल हो गई अब बिल एक अंडरग्राउंड टेनल में पहुँचा लाउट स्पीकर से उसे बताया गया कि सही रास्ता चुनने के लिए उसके पास सिर्फ एक मिनिट है वहाँ लैंड स्लाइडिंग हो रही थी इसने बिलको एक भी सेकंड गवाएं बिना तुरन सही रास्ता चुनना था पहले रास्ते में आग लगी थी दूसरे में एक बड़ा सा कैक्टस था और इसके कांटों की वज़े से वहाँ से रेंग कर निकलना संभवी नहीं था और तीसरे टनल में जहरीले चूहे थै बताए ऐसे में आप क्या करते पहला टनल बिल इस रेत की धेर से आग बुझा कर बाहर निकल सकता है अगले कमरे में बिल को ये वाल पेपर मिला उसे इसमें वह जगा ढूंड़नी है जहां एक सीक्रिट बटन छिपा हुआ है ये बागी पैटर्न से थोड़ा अलग है क्या आप इसे ढूंड सकते हैं? सावधान रहें क्यूंकि अगर बिल ने गलत बटन दबाया तो वह हमेशा के लिए इस महल में कैद हो जाएगा यहां पर है यहां एक और पैटर्न है क्या इसमें सबसे अलग ढूंडने में बिल की मदद कर सकते हैं? यह इन में से नहीं लग रहा है और अब यह पैटर्न देखिए यह सही है यह इमेजर लग है बताओ यह कैसे सॉल्व किया जाएगा यह आदमी इन में से नहीं है यह पैटर्न देखिए इसके बारे में क्या ख्याल है? क्या यहां कुछ अजीब नजर आ रहा है? यहां देखिए अगला दर्वाज़ा खोलने के लिए बिलको छे अक्षरों से बना एक कोड टाइप करना था उसने इन लेटर्स को टाइप करनी की कोशिश की लेकिन कुछ काम नहीं बना क्या आप सही का पता लगा सकते हैं? यह कोड फैमिली है अब बिलने खुद को एक ट्रिकी भूल भूलया के दरवाज़े पर पाया क्या आप इसमें उसकी कुछ मदद कर पाएंगे? यह रहा रास्ता बिल अगले कमरे में पहुँचा अब उसे इमिज से मैच करने वाले सही सिर का पता लगाना था क्या आपको कुछ समझ आ रहा है? दूसरा सिर मैच करता है बताईए इस पिक्चर में कौन सा सिर परफेक्ली फिट बैठता है? इस इमिज के लिए चौधा सिर सही है इस पिक्चर के बारे में क्या खयाल है? क्या आपको कुछ समझ आ रहा है? चौधा चेहरा ही ओरिजनल है बिल कुछ समय के लिए अपनी जगह से हटा और किसी ने उसकी गयर हाजरी में उसका लैप्टॉप और वह स्क्रिप्ट चुरा ली जिस पर वह पांच साल से काम कर रहा था पुलीस को तीन लोगों पर शक था बाब ने कहा बिल मेरा बेस्ट फ्रेंड है मैं उसका लैप्टॉप क्यों चुराओंगा मैंने लैप्टॉप नहीं चुराया मैं तो पूरा दिन अपनी गल्फरेंड के साथ था जोश ने कहा मुझे तो ये भी नहीं बता कि बिल ने लैप्टॉप खरीदा है वैसे भी मैं पूरे दिन घर पर ही रहा हूँ रोजी ने कहा मैं पूरे विकेंड अपने पेरेंट के घर पढ़ थी और बस अभी अभी पहुंची हूँ बताईए कौन चौर है रोजी ने कहा कि वा अभी अभी घर पहुंची है पर इतनी जल्दी आग जला पाना तो पॉसिबल नहीं है